ऐसा माना जाता है कि किन्नर किसी को आशीर्वाद दे दे वो पूरा होता है, अगर किन्नर किसी को श्राप दे दे वो भी पूरा होता है। तो क्या सच में किन्नर का वरदान, आशीर्वाद और श्राप पूरा होता है? ये जानने के लिए पहले आप एक कहानी जान लीजिए। कहानी के अंत में आप जान पाएंगे कि सच्चाई ये है, पूरा होता है तो क्यों होता है, अगर श्राप नहीं लगता है तो क्यों नहीं लगता है, आशीर्वाद पूरा होता है तो क्यों होता है। ये सच्चाई आप अंत में जान पाएंगे। तो कहानी इस प्रकार है। कहा जाता है कि भगवान श्री राम जब वनवास गए थे तब किन्नर भी उनको जंगल तक छोड़ने गए थे और उसके बाद जब राम वापिस आए तो किन्नर वहीं खड़े हुए मिले। तो भगवान राम ने जब देखा कि किन्नरों की इतनी भक्ति, इतना समर्पण, तब भगवान राम ने खुश होकर के किन्नरों को एक वरदान दिया था, अगर आप किसी को बद्दुआ दोगे तो उस इंसान का नुकसान हो जाएगा, वो बर्बाद हो जाएगा। अगर आप खुश दिल से किसी को आशीर्वाद दोगे तो वो इंसान आबाद हो जाएगा, अर्थात फलने फूलने लग जाएगा। तो इसी कारण से किन्नरों को कहा जाता है कि ये किसी को आशीर्वाद दे दें तो पूरा होता है, बद्दुआ दे दें तो उसका नुकसान हो जाता है। आपके भी घर में या मुझे भी घर में कहा जाता है कि किन्नरों की बद्दुआएं नहीं लेनी चाहिए, उनको खुश रखने का प्रयास किया जाना चाहिए। लेकिन मैं इस बात से सहमत हूं, मैं इस बात से सहमत बिल्कुल भी नहीं हूं कि किन्नरों का श्राप लगता है या उनका आशीर्वाद पूरा होता है। लेकिन हमारे मनों में जो डाटा पड़ा है, हमारे मनों में जो धार्मिक विश्वास है, उसके कारण मानसिक आघात जरूर पहुंचता है। हम मानसिक रूप से असंतुलित हो जाते हैं। ऐसे में मानसिक शांति गायब हो जाती है तो नुकसान तो हो ही जाता है। वो किन्नर के करने से नहीं हुआ, वो हमारे अपने ही विश्वासों के कारण हुआ है। लेकिन किन्नरों से बद्दुआ नहीं लेनी चाहिए। क्यों नहीं लेनी चाहिए? क्योंकि भाई वो भी इंसान हैं, क्यों उनको दुखी करना? क्योंकि उनके जीवन में तो वैसे ही अंधेरा है, वो आम जीवन से तो वैसे ही कटे हुए हैं, उनके जीवन में बहुत दुख हैं, उनका जीवन बड़ा नीरस होता है। इंसान होकर के भी इंसानियत से या इंसानों की जो दुनिया है उससे अलग है। तो ऐसे में इंसान होने के नाते उनसे हमदर्दी रखी जाए, उनसे प्यार किया जाए, उनको भी बराबरी का दर्जा मिले, इससे मैं सहमत हूं। आप और अधिक जानकारी चाहते हैं या किसी अन्य विषय पर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।